बेसन में दूध डालकर क्या आप सभी मार्केट में मिलने वाली ये महंगी रेसिपी आप सभी ने कभी बनाई है? अगर नहीं बनाई है तो आप सभी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और बनाने का तरीका भी बहुत ज़्यादा आसान है। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैं ले रही हूँ डेढ़ कप बेसन। बेसन को पहले चाल लेना है ताकि बेसन में गुठलियाँ बिल्कुल भी ना रहे। जिस कप या कटोरी से आप बेसन ले रहे हैं उसी कप या कटोरी से आप दूध लीजिएगा। तो डेढ़ कप बेसन में एक कप दूध डाल देना है। दूध को पहले गर्म कर लेना है, उसके बाद ठंडा करने के बाद दूध को डालना है और दूध और बेसन को अच्छा से मिक्स कर लेना है ताकि लम्स बिल्कुल भी ना रहे और पूरी तरह से बेसन दूध में अच्छा से मिल जाए। तो यहाँ पर देख सकते हैं दूध और बेसन पूरी तरह से अच्छा से मिल गए हैं और चम्मच से मैं आप लोग को दिखा रही हूँ। देख सकते हैं बेसन जो है बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, इसको पतला ही रखना है। इस तरह से मैं चम्मच से दिखा रही हूँ आप लोग को, ध्यान से देखिए। आप चाहे तो बेसन को इस तरह से भी चेक कर सकते हैं। चम्मच को पलट कर एक लाइन खींचिए, देख सकते हैं दोनों लाइन आपस में ज्वाइंट नहीं हो रही है, तो ये बेसन तैयार है। यहाँ पर मैं पैन ली हूँ, गैस पे मीडियम लो टू फ्लेम पे पैन को गरम कर लेना है। उसमें डाल देना है तीन से चार छोटी चम्मच घी। घी को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हल्का सा घी गर्म हो जाए उसके बाद में बेसन का जो पेस्ट है डाल देना है। यहाँ पर इस रेसिपी को बनाने के लिए नौ स्टील बर्तन का इस्तेमाल करिएगा ताकि ये जो बेसन है ना बर्तन में बिल्कुल भी ना चिपके। और मीडियम लो टू फ्लेम पे बेसन को चलाते हुए पकाना है जब तक बेसन में से ये दूध है ना पूरी तरह से सूख ना जाए। और जैसे जैसे आप चलाते जाएंगे ये जो बेसन है ना धीरे धीरे इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा। और आप लोग इस बात का ध्यान दीजिएगा, गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई मत करिएगा, मीडियम लो टू फ्लेम पे बेसन को चलाते हुए भूनना है ताकि बेसन का जो कच्चापन है पूरी तरह से निकल जाए। और कलछुला से दबाते हुए इसको चलाना है ताकि गुठलियाँ बिल्कुल भी ना रहे। लगभग आपको चार से पाँच मिनट का समय लग जाएगा बेसन को पकाने में। बेसन को कंटिन्यू चलाते हुए भूनना है, रोकना बिल्कुल भी नहीं है हाथ को। किसी को लगा दीजिएगा बेसन को चलाने के लिए। यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक कप से थोड़ा सा कम चीनी, मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। अब एक कप इसमें हम डाल देंगे पानी। चाशनी आप चाहे तो पहले भी बनाकर रख सकते हैं या तो आप बाद में भी बना सकते हैं मेरे तरह, लेकिन किसी को लगाना पड़ेगा आपको चलाने के लिए बेसन को, ताकि बेसन नीचे लगे बिल्कुल भी ना। गैस पे रख देना है, गैस का फ्लेम हाई रखकर चीनी को अच्छा से गला लेना है। तो यहाँ पर कोई तार नहीं बनाना है, बस चीनी पानी में अच्छा से घुल जाए और दो मिनट तक चीनी को पानी में अच्छा से पका लेना है। चीनी पूरी तरह से पक गई है पानी के साथ में। अब इस गैस को बंद कर देंगे और बेसन को अच्छा से भून लेंगे चलाते हुए। तो जैसे जैसे आप भूनते जाएंगे बेसन का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगी। बेसन का जो कच्चापन है निकालना है। तो यहाँ पर बेसन बहुत अच्छा से भुना गई है। अब इसमें हम डाल देंगे एक नारियल घिस कर। तो आप चाहे तो नारियल का गुरादा भी डाल सकते हैं, लेकिन नारियल को घिस कर डालेंगे तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आती है। और मीडियम लो टू फ्लेम पे नारियल को हम अच्छा से बेसन में मिक्स कर देंगे। तो चलाते हुए कंटिन्यू मिक्स करना है और नारियल ना जो है पूरी तरह से बेसन में अच्छा से मिक्स हो जाना चाहिए। तो यहाँ पर नारियल जो है पूरी तरह से बेसन में देख सकते हैं मिक्स हो गई है, अच्छा से मिल गए हैं और हल्का सा नारियल भी भुना गए हैं बेसन के साथ में। इससे जो हमारी मिठाई बनेगी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी खाने में। अब इसमें हम डाल देंगे जो चाशनी हम बनाकर रखे थे ना, वो चाशनी हम डाल देंगे। तो गैस का फ्लेम लो कर कर ही हम वापस चाशनी और इस बेसन को हम अच्छा से मिक्स करेंगे ताकि गुठलियाँ बिल्कुल भी ना रहे और चाशनी में पूरी तरह से बेसन मिल जाए। आज मैं आप लोग के साथ में बेसन की मिठाई की रेसिपी शेयर की हूँ। अक्सर बेसन की मिठाई आप सभी ने बहुत तरीक़ा से बनाई होगी, लेकिन इस तरीक़ा से आप बेसन की मिठाई बनाएंगे तो बहुत जल्द बनकर तैयार हो जाती है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आपको लगेगा ही नहीं कि आप बेसन का मिठाई खा रहे हैं। अक्सर बेसन की मिठाई आप लोग खाते होंगे तो गले में थोड़ा सा चिपकता होगा, लेकिन इस तरीक़ा से आप बेसन की मिठाई बनाएंगे ना तो बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो यहाँ पर मुझे पकाते हुए इस डो को सात से आठ मिनट का समय लग गया है और बेसन देख सकते हैं बहुत अच्छा से ये पक गए हैं और इकट्ठा हो गए हैं और एकदम पेन पूरी तरह से छोड़ दिया है। मैं थोड़ा सा आप लोग को दिखा रही हूँ, देख सकते हैं हाथों में इस तरह से उठाएंगे ना तो हाथों में बिल्कुल भी नहीं ये लगेंगे। तो ये बिल्कुल तैयार है मिठाई बनाने के लिए। अब गैस को बंद कर देंगे। गैस को बंद करने के बाद में चलिए हम ट्रे लगा लेते हैं।
तो यहाँ पर ट्रे, थाली किसी भी बर्तन में आप इस मिठाई को जमा सकते हैं। थोड़ा सा घी या तेल लगा देंगे। इसके बाद में थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाल देंगे। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा काजू, थोड़ा सा बादाम, थोड़ा सा पिस्ता को मैंने काट कर लिया है। आप चाहे तो बिना ड्राई फ्रूट का भी आप इसे सेट कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाल देंगे ना तो खाने में तो अच्छा लगती ही है, लेकिन देखने में भी बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है। तो यहाँ पर मैं ड्राई फ्रूट को थाली में लगा दी हूँ, आप चाहे तो पहले से इसे लगा कर भी रख सकते हैं। उसके बाद में इस डो को डाल देना है ट्रे में और चम्मच की मदद से या कलछुला की मदद से आप इसे फैला लीजिएगा। अच्छा से इसे सेट कर देना है और सेट करने के बाद में इसे रख देना है ठंडा होने के लिए। बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, हल्का सा गरम गरम रहे तभी इसको कट करना है। तो यहाँ पर हल्का सा गरम है, लगभग आपको पंद्रह से बीस मिनट लग जाएगा इसे ठंडा करने में। अब चाकू से इसे काट लेंगे। अगर आप पूरी तरह से ठंडा करके काटेंगे तो अच्छा शेप में नहीं कटेगी, इसलिए इसको हल्का सा गरम गरम काटिएगा ताकि काटने में आराम रहे। तो आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग पीसेस में इसे काट सकते हैं। मैं थोड़े से बड़े बड़े साइज़ में काट रही हूँ, आप चाहे तो छोटे छोटे पीसेस में काट सकते हैं या बड़े बड़े पीसेस में काट सकते हैं। तो हमारी बेसन की मिठाई बनकर तैयार हो गई। आप इसे बर्फ़ी भी बोल सकते हैं। बेसन की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। अगर आप मार्केट में ख़रीदने जाएंगे ना तो मार्केट में बहुत महंगे में इस मिठाई को पाएंगे। बहुत टेस्टी लगती है खाने में और घर का बना हुआ मिठाई बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, कोई मिलावट नहीं रहती है और शुद्ध चीज़ों से बनी रहती है। तो मैं लगा ली हूँ प्लेट। इस मिठाई को आप 10 से 15 दिन तक स्टोर करके खा सकते हैं। बेसन की मिठाई आप सभी ने बहुत बार बनाई होगी, आप लोग एक बार मेरे तरीक़ा से बनाकर देखिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। अक्सर बेसन की मिठाई आप लोग बनाते होंगे तो शिकायत आती होगी कि गले में चिपकती है, खाने में टेस्टी नहीं लगती है, बनाना भी बहुत ज़्यादा कठिन है। तो इस तरीक़ा से आप लोग ज़रूर से ट्राई करिएगा, ना तो गले में चिपकेगी और ना तो ज़्यादा मेहनत लगती है बनाने में, और बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है ये मिठाई, एकदम जूसी जूसी मुलायम सॉफ्ट बनती है, बिल्कुल भी देखिए हार्ड नहीं है ये मिठाई और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। उम्मीद करती हूँ कि आज की बेसन और दूध की ये मिठाई की रेसिपी आप लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। फिर कल एक दूसरी नई रेसिपी लेकर के आऊँगी। एंजॉय करिए। धन्यवाद।